नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस चैनल पे आपको previous year paper का डिस्कशन और साथ ही साथ बहुत सारे जो है लेक्चर आपको करवाए जाते हैं, तो आप लोग जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। दोस्तों, हम RRB JE का Reasoning का क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं previous year paper का, तो आप लोग जरूर इसको देखिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। और देखिए, क्वेश्चन जब मैं आप सोल्व कर रहा हूँ तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि खुद से सोल्व करना है, उसके बाद ही आपको जो है आंसर देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर छः है, इससे पहले कि पांच क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं। देखिए, find the odd one out आपको जो है यहाँ पर चूज करना है तो ऑप्शन से। तो अब जैसा कि देख पा रहे होंगे, एफ है, एच है, एन है और यू है। तो देखिए, सबसे पहले आपको इस तरह के लेटर अगर दिखे तो कॉन्सोनेंट और वोवेल से चेक करिएगा। तो देखिए, टोटल वोवेल है पाँच, कौन कौन, तो ए, ई, आई, ओ और यू। तो आप जैसा कि देख पा रहे होंगे, यू जो है यहाँ पर आपको एकमात्र वोवेल है, बाकी सभी जो है कॉन्सोनेंट है। तो करेक्ट उत्तर इसका जो है डी होगा। तो एक ही चेक करने से आपको जो है मिल गया, अदरवाइज इसको जो है नंबर के अनुसार भी आप चेक करेंगे इस तरह के, अगर वोवेल और कॉन्सोनेंट से नहीं मैच करता है तब। तो देखिए, इसका आंसर आपको डी होगा। अब देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक सीरीज का क्वेश्चन है कि कंप्लीट द सीरीज। अब देखिए, इस तरह के क्वेश्चन जो है आपको जब सोल्व करने होते हैं तो आपको स्क्वायर, क्यूब आपको जरूर याद होनी चाहिए। तो देखिए, यहाँ पर आपको दो जो है यहाँ पर सीरीज जो है देखने को मिलेगा। तो देखिए, 125 है, उसके बाद देखिए 169 है, फिर आपको 25 देखने को मिलेगा, फिर 13, फिर 5 और फिर आपको क्वेश्चन मार्क। तो आप जैसा कि देख पा रहे होंगे, ये आपको जो है क्यूब और स्क्वायर के रूप में देखने को मिल रहा है। तो देखिए, पहले 125 का करते हैं, तो 125 देखिए स्क्वायर नहीं है, जबकि एक क्यूब है, किसका, 5 का क्यूब है। और एक पा-, 25 किसका है, तो 5 का स्क्वायर है, और 5 क्या है, तो 5 पर पावर 1 है। तो देखिए, नीचे का एक सीरीज आपको देखने को मिल रहा है, उसके बाद ऊपर का सीरीज आपको देखिए एक सौ उनहत्तर, वन सिक्सटी नाइन किसका है, तो 13 का स्क्वायर है। और इधर देखिए आपको 13 देखने को ही मिल रहा है, यानी कि 13 पर पावर 1। और देखिए नेक्स्ट क्या होगा, तो इसी 13 का सीरीज होगा, यानी कि 13 पर पावर 0। तो देखिए 0 1 2 ये सीरीज आपको देखने को मिल रहा है पावर में। तो 13 पर पावर 0, यानी कि किसी भी नंबर पे अगर पावर 0 है तो उसका आंसर होता है 1। तो इसका करेक्ट उत्तर होगा दोस्तों 1, यानी कि ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए दो सीरीज यहाँ पर काम कर रहे हैं, आपको स्क्वायर क्यूब आपको ज़रूर याद होने चाहिए। तो देखिए ये आपको देखने से ही पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं ये स्क्वायर और क्यूब का ही यहाँ पर खेल है। तो दो सीरीज यहाँ पर फॉलो हो रहा है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा।
उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, तो ये आपको डायरेक्शन का क्वेश्चन है। तो डायरेक्शन का है जिसमें कि आपको क्वेश्चन है कि Rahul start walking toward west, यानी कि राहुल जो है तो देखिए किसके तरफ, वेस्ट की तरफ, यानी कि पश्चिम की तरफ चलना शुरू करते हैं। तो देखिए हम डायग्राम बना लेते हैं। तो देखिए नॉर्थ, ईस्ट, उसके बाद वेस्ट और साउथ हम बना लिए। उसके देखिए आफ्टर ए वाइल, तो सबसे पहले वेस्ट की तरफ चलना ये शुरू किया है। तो सबसे पहले हम वेस्ट की तरफ बना देते हैं कि चल रहा है, यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट रखते हैं। उसके बाद after a while he turns left, उसके बाद ये क्या हो रहा है, तो लेफ्ट की तरफ ये मुड़ जा रहा है, तो लेफ्ट की तरफ मुड़ गया। And then to his right, उसके बाद क्या है, राइट की तरफ मुड़ गया। तो इस तरह से आप देख पा रहे होंगे राइट की तरफ। अगेन ही टर्न्स लेफ्ट, तो फिर से लेफ्ट की तरफ मुड़ गया। एंड देन राइट, तो फिर से ये राइट की तरफ मुड़ गया। तो यहाँ पर how many times did he turns toward south, तो देखिए साउथ डायरेक्शन ए है, तो देखिए एक बार और यहाँ पर दो बार, तो दो बार ये साउथ की डायरेक्शन में मुड़ा है, तो करेक्ट उत्तर होगा ए, दो बार ये साउथ की तरफ जो है मुड़ा है, यानी कि दक्षिण की तरफ मुड़ा है। तो देखिए डायरेक्शन के क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल होते हैं, तो इसको थोड़ा सा जरूर ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ये थोड़ा सा जो है न्यू तरह का क्वेश्चन है, इसको जरूर जो है पहले खुद से प्रयास करिए, उसके बाद ही आप लोग जो है इसका जो है आंसर देखिएगा। तो देखिए किस तरह का क्वेश्चन है, तो यहाँ जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि दो है और ब्रैकेट में 101 लिखा हुआ है और फिर 5 लिखा हुआ है। इसी तरह से 8 है, ब्रैकेट में 246 है और फिर जो है 3 है। तो देखिए पहले हम पहला का ऑपरेशन करते हैं, तो देखिए 2 और गुना 5 करते हैं, तो देखिए 2 गुना 5 अगर करते हैं तो यहाँ पर 10 हो रहा है, 10 हो रहा है। और देखिए 10 प्लस 1 को जोड़िएगा, यानी कि 10 जो है उसको 1 प्लस 0 करिएगा, यहाँ पर 1 ही आ रहा है, तो यहाँ पर जो है आपको 1 रख देना है। तो यहाँ यही आपको बीच में किया गया है ऑपरेशन। इसी तरह से देखिए 8 और 3 क्या है, तो 8 और 3 होता है 24, और देखिए 24 को अगर हम ऐड करते हैं तो यानी कि 24 को संख्या को ऐड करते हैं तो 2 प्लस 4 यानी कि 6, तो यही 6 जो है आपको यहाँ रख देना है। आप समझ गए कि ये दोनों को मल्टीप्लाई करना है और जो संख्या है उसको ऐड करना है, यानी कि 10 आया तो 1 प्लस 0, उसके बाद इसको रख देना है ब्रैकेट में। इसी तरह से देखिए अब इसको ऑपरेशन करते हैं, तो देखिए 3 और यहाँ पर ब्रैकेट में कुछ रखना है और 7, तो देखिए 7 और गुना 3 करते हैं तो 21, और देखिए 21 को अगर ऐड करते हैं तो 2 प्लस 1, यानी कि इसके संख्या को ऐड करते हैं तो 2 प्लस 1 यानी कि 3, तो देखिए ब्रैकेट में आएगा 213, तो करेक्ट उत्तर होगा दोस्तों इसका बी। ये थोड़ा न्यू तरह का क्वेश्चन था, इस तरह के क्वेश्चन कम आते हैं, तो इस तरह के क्वेश्चन को जरूर प्रैक्टिस करिएगा हमारे साथ, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ करवाएंगे तो आपको जरूर फायदा होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और देखिए अपने दोस्तों के साथ भी इसको ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।